दोस्तों, हड्डियों की मजबूती और बेहतर कामकाज के लिए विटामिन डी बहुत जरूरी है। vitamin d ki kami के कारण फ्रैक्चर और हड्डियों की बीमारी ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा बढ़ जाता है। भारत के सत्तर से नब्बे फीसदी लोग vitamin d ki kami के शिकार हैं। यह जानकारी एक नए अध्ययन में यह बात सामने आई है। इतना ही नहीं, देश में चौरासी फीसदी गर्भवती महिलाओं में विटामिन d ki kami देखी गई है। हड्डियों की मजबूती और बेहतर कामकाज के लिए विटामिन डी बहुत जरूरी है। vitamin d ki kami के कारण फ्रैक्चर और हड्डियों की बीमारी ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा बढ़ जाता है। गर्भवती महिलाओं में विटामिन d ki kami का असर उनके नवजात शिशुओं में भी देखा जाता है। युवाओं में विटामिन d की कमी लो बोन मास और मांसपेशियों की कमजोरी से जुड़ी होती है। यह रिसर्च पंद्रह सौ आठ लोगों पर किया गया है। रिसर्च के अनुसार मुंबई में अट्ठासी प्रतिशत वयस्क लोगों में vitamin d की कमी देखी गई है। उन्होंने यह भी बताया कि टाइप टू डायबिटीज रोगियों में चौरासी दशमलव दो प्रतिशत लोगों में vitamin d की कमी थी, जबकि vitamin d की कमी वाले हाई ब्लड प्रेशर के बयासी दशमलव छह प्रतिशत मरीज थे। शरीर में यदि vitamin d की कमी हो जाए तो बॉडी जल्दी जल्दी बीमारियों की चपेट में आती है। जरा सा मौसम बदलते ही बीमार हो जाते हैं। हर समय थकान, कमजोरी महसूस होती है। बॉडी में कई जगह दर्द रहने लगता है, खासतौर से पीठ का दर्द। तनाव, डिप्रेशन, बालों का झड़ना भी vitamin d ki kami से होता है। vitamin d की कमी को पूरी करने के लिए आपको धूप लेनी चाहिए। सुबह छह से आठ बजे तक की धूप आपको लेनी चाहिए। इसके अलावा अपनी डाइट में सैल्मन मछली, मशरूम, ट्यूना मछली, मांस, अंडे, दूध, संतरे का जूस, सोयाबीन, सी फूड और वैनिला योगर्ट जैसी चीज़ों को जरूर शामिल करें। तो दोस्तों, अगर आप में भी vitamin d की कमी के लक्षण हैं तो कृपया करके अपने सेहत पे ध्यान दीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करते जाएँ। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।